बड़ी खबर आपको बताएं लखीमपूर खीरी से ओपरिशन आदम खोर पर बड़ा अपडेट सामने आए हैं लखीमपूर खीरी में बाग की लोकेशन मिली है बड़ी खबर गर्थनिया इलाके में नाइट विजन कैमरे में ये तस्वीरे कैद गुई और उसके बाद से लगटार इसे ट्रेस किया जा रहा था बड़ी बात ये है कि बाग की लोकेशन मिली है जिसके धर पकड़ के लिए जिसके तलाश के लिए लगटार काई टी में गश्ट पर हैं नाइट विजन कैमरे जगे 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 इंस्टॉल किये गए और इनकी मदद से लोकेशन भी मिली है और यही वो तस्वीर है जो नाइट विजन कैमरे में कैद हुई जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं चेहल कदमी करता हुआ ये बाग देखा गया लखीमपूर खीरी में तमाम ग्राओं में इसकी देशत बरकरार है लोग अपने घरों से निकलने को नहीं तयार है क्योंकि इसी बाग की चेहल कदमी से लोगों को डर है ऐसे में इसे पकड़ने के लिए नाइट विजन कैमरे इनस्टाल किए गए हैं और उनी से ये तस्वीरे मिली है और इसकी साथ ही गर्थनिया इलाका बताया जा रहा है जहां पर ये लोकेशन इसकी मिली है इसके आज़ पास में इसकी स्पीट के ऐफारिंग इसकी टेरिटरी को या कहां जा सकता है पदचिन्नों को या फूट प आमरे से जो तस्वीर कैद हुई सबसे पहले आप एभी पी न्यूस की स्क्रीम पे देखे यही वो बाग है जिसने लखीमपूर उतरप्रदेश के लखीमपूर खीरी में आतंक और इसका खौफ इतना है कि लोग दिन हो या रात अपने घरों से बाहर निकलने में डर रहे हैं अपने बच्चों को घरों में कैद किये हुए हैं क्योंकि पिछले महीने इसके आतंक से कई लोग परिशान रहे गाउं के गाउं लोग देहशत में हैं तो देहशत की दहार कहीं बेडिया कहीं बाग और बहराइच हो लखीमपूर खीरी हो जहां एक तरफ ऑपरेशन बेड काल किये गए हैं और उन्ही से एक तस्वीर तो मिली और अब इससे सबूत के आधार पे इसके पैरों के निशान के आधार पे आगे बढ़ने की कोशिश की जाएगी और अब उमीद लोगों को यही है कि वन विभात को कोई काम्याबी हात लगे इससे इसके घर पहुँचा फिलहाल गाउं पे पैरा और चहल कदमी बाग की तो दोनों ही विकट परिस्थितियां है उत्तर प्रदेश में जहां गाउं के गाउं इस वक्त दैशत में हैं कहीं भेडिये का आतंक है तो कहीं बाग का तो आपको बताएं यह वो तस्वीरे हैं जो नाइट विजन कैमरे स से कैद हुई है